भक्तों, जय श्री राम। आपका हमारे Prabhu Darshan Kare चैनल में हार्दिक स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास और हम किस टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं। बहुत समय पहले की बात है और यह सच्ची घटना है और इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। एक गरीब सा साधारण सा दिखने वाला इंसान एक राशन की दुकान पर पहुंचा। जब राशन की दुकान पर पहुंचा तो उसकी नजर एक टेलीफोन पर पड़ी, जिसके अंदर एक रुपए का सिक्का डालकर आप किसी से भी बात कर सकते थे। व्यक्ति ने तुरंत अपनी जेबों को छांटना शुरू करा और एक रुपए का सिक्का निकाला और एक शख्स को कॉल किया और बोला, मैं आपके यहाँ पर नौकरी करना चाहता हूँ, मुझे गाड़ी चलानी आती है, क्या आप मुझे नौकरी दे सकते हैं? दूसरी तरफ से आवाज आई, नहीं, मेरे पास ड्राइवर है और मुझे इस वक्त ड्राइवर की आवश्यकता नहीं है। उसने कहा, ठीक है, आप अपने ड्राइवर से कुछ कम पैसे मुझे दे दीजिएगा, मैं बच्चों को स्कूल भी छोड़ दूंगा, सब्जी भी ले आऊंगा और राशन भी ले आऊंगा। दूसरी तरफ से आवाज आई, नहीं, मेरे घर में नौकर भी है। इस व्यक्ति ने फिर से नौकरी मांगने की गुजारिश की और बोला कि मैं आपके घर के बर्तन भी मांज दूंगा, झाड़ू पोछा भी कर दूंगा, पर प्लीज मुझे नौकरी दे दीजिए। बंदा मुस्कुराया दूसरी तरफ वाला और बोला, हमें आपकी इस वक्त किसी भी सेवा की आवश्यकता नहीं है, मेरे पास जो नौकर है मैं उनसे बेहद खुश हूँ। व्यक्ति ने बड़े निराश होकर फोन रख दिया। दुकानदार ये सब कुछ करता हुआ देख रहा था कि कैसे ये नौकरी के लिए गिड़गिड़ा रहा है। उसे दया आई और उसने बोला, मेरा बेटा शहर में रहता है और उसे एक ड्राइवर की आवश्यकता है, तुम चाहो तो उसका नंबर ले लो और वहां जाकर नौकरी कर सकते हो। मुस्कुराया और बोला, मुझे नौकरी की कोई भी आवश्यकता नहीं है। दुकानदार को गुस्सा आ गया। दुकानदार ने कहा, अभी तो तुम गिड़गिड़ा रहे थे, बर्तन तक मांजने को तैयार थे और मैं तुम्हें नौकरी दे रहा हूँ तो तुमको अकड़ आ रही है। तो वो बोला कि आप मेरी बात पर प्लीज गुस्सा ना हो, प्लीज मुझे गलत ना लें, एक्चुअली मुझे नौकरी की आवश्यकता तो कभी भी नहीं थी। ये शख्स जिस नौकरी की बात कर रहा है वो मैं ही हूँ जो इनके घर में ड्राइवर का काम करता हूँ। मैं सिर्फ अपने आप को जांच रहा था, मेरा मालिक मुझसे खुश है या नहीं है। मैं अपनी गिरवान में झांक रहा था। शख्स बहुत ही आश्चर्य में आया। ये शख्स मुस्कुराया और बाइक पर बैठकर चला गया। जी हाँ, आपको और हमको भी ऐसा करने की आवश्यकता है। अपने अंदर झांकने की जरूरत है कि जिसके लिए हम काम कर रहे हैं वो हमसे खुश है, क्या हम सही काम कर रहे हैं, क्या मेरे मालिक को सच में मेरी आवश्यकता है या कोई और ऑप्शन मिले तो आज मेरा मालिक मुझे छोड़ देगा। जी हाँ दोस्तों, दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। यूँ तो धनतेरस की वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन फिर से आपको धनतेरस के बारे में जरूरी बातें बताने आई हूँ। धनतेरस बहुत खास त्योहार है। वैसे तो देखा जाए दीपावली से भी ज्यादा खूबसूरत धनतेरस का त्योहार होता है, महिलाओं के लिए तो खासकर, क्योंकि वह शॉपिंग में व्यस्त रहती हैं। समुद्र मंथन के समय में धन्वंतरी देवता हाथ में कलश लिए, अमृत कलश लिए जिस दिन धरती पर आए थे उस दिन धनतेरस था, इसलिए आज के दिन धन्वंतरी देवता की पूजा की जाती है।
दक्षिण दिशा में यम के दिए भी जलाए जाते हैं आज के दिन। आज के दिन सोना, चांदी, तांबा, पीतल सब खरीदा जाता है। और आज मैं आपको बताऊंगी, आज ही के दिन आपको लक्ष्मी गणेश जी खरीदने चाहिए या आपने लक्ष्मी गणेश मंगवा रखे हैं पहले से, आज ही के दिन आपको लक्ष्मी गणेश जी की मूर्ति स्थापना करनी चाहिए। यह आपके लिए बेहद उत्तम और सरल रहता है। इससे आप खुश और बिंदास रहते हैं, आपके घर में धन दौलत आती है। लेकिन हर इंसान सोना, चांदी, तांबा, पीतल नहीं खरीद सकता है। आप क्या खरीदे आज के दिन? तो अगर अभी तक आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता देती हूँ, धनतेरस वाले दिन अपने घर की झाड़ू बदलनी चाहिए। जी हाँ, अगर आप अपने घर की सीख झाड़ू और फूल झाड़ू दोनों बदलेंगे, नई झाड़ू लेकर आएंगे और उसके ऊपर मोली और रूली लगाएंगे और इसे अपने घर के अंदर ही रखें। आप अपने नए लक्ष्मी गणेश को जगा दें। आप अपने पुराने लक्ष्मी गणेश जी को एक थाली में रखकर उन्हें अच्छे से सजाएं और उनके आगे एक घी का दिया जलाएं। मतलब कि आपके घर में अब दो लक्ष्मी गणेश जी हो गए हैं। जी हाँ दोस्तों, कुबेर देवता की मूर्ति खरीदना भी बेहद उत्तम रहता है। अमृत कलश जो होता है, आज के दिन मेडिसिन का दान करना बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है। अगर आप लंबे समय से किसी बीमारी से झुलस रहे हैं तो आज आप एक तांबे का कलश खरीद कर सारी दवाइयाँ उसमें डाल दीजिए और उसमें से ही दवाई निकाल कर खाना शुरू कर दीजिए। इससे आपको बेहद आराम मिलेगा। इससे आपकी सेहत जल्दी ठीक होती है। इससे आपके सारे कार्य शुद्ध हो जाएंगे। आज के दिन अगर आप एक ताला खरीदें और ताला खरीदें जब आप दुकान पर जाएं, मैं सब बात कर रही हूँ धनतेरस की, तो उस ताले को बिल्कुल भी मत खोलिए, चेक भी मत करिए कि सही है या गलत है। ताला अलग, चाबी अलग लेकर आ जाइए। शाम के टाइम पर धनतेरस वाले दिन मंदिर में जाइए, ताले के अंदर चाबी लगा दीजिए, ना ना खोलना नहीं है, इसको मंदिर में रख कर आ जाइए, हरि विष्णु नारायण जी के सामने। जैसे ही आपके बाद कोई भी पंडित या शख्स मंदिर में आएगा, उस ताले को खोलेगा, आपकी किस्मत खुल जाएगी। लेकिन पीछे मुड़कर मत देखिएगा। ये उपाय कर लीजिए धनतेरस वाले दिन। अगर कार्य लंबे समय से बंद है, जिंदगी में कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा, हर इंसान तांबा, सोना, चांदी नहीं खरीद सकता, तो झाड़ू खरीदना, राशन खरीदना, घर के अंदर आज के दिन चावल डालना, चावल इकट्ठे करके रखना बहुत ही अच्छा है। श्री यंत्र और गुरु यंत्र को आज के दिन खरीदना बहुत ही शुभ माना जाता है। अपने गुरु को प्रणाम करना आज के दिन काफी अच्छा है। तांबा और पीतल का कलश खरीदना आज बहुत जरूरी है। बर्तन खरीदना बहुत जरूरी है। आज घर के लिए घंटी खरीदना बहुत जरूरी है। इसके साथ ही यदि याद रखें, साफ सफाई, लाइटें, बत्ती और चारों तरफ प्रकाश होना बहुत ज्यादा जरूरी है।
आपको दीपावली वाले दिन घर के अंदर दीप जलाने शुरू कर देने चाहिए। चांदी का एक सिक्का लें, चांदी की पायल, चांदी की एक चाबी का छल्ला जिसमें हम घर की अपनी चाबियां डालते हैं या लॉकर की चाबियां रखते हैं, आज ही के दिन खरीदें और खरीद कर मंदिर में रख दीजिए। बस किताबें आज के दिन खरीदना, आपके गले खरीदना, आपका कोई लॉकर खरीदना, मोबाइल खरीदना आज के दिन, गाड़ी खरीदना आज के दिन बेहद उत्तम होता है। ऐसा करने से लाखों करोड़ों गुना फल आपको मिलते हैं। चावल को आपको आज के दिन आपको करना क्या है, आपको चावल पीली सरसों लेनी है, पीले रंग के कपड़े पर बिछाना है, उसमें थोड़े चावल थोड़ी पीली सरसों डालनी है, उसको आपको पीले रंग के कपड़े से बांधना है, पीला ही कपड़ा हो, पीले रंग का गांठ बांधना है उसके ऊपर धागे से। इसे धनतेरस वाले दिन रात्रि नौ बजे के करीब अपने घर की तिजोरी के अंदर रख दें और इसे वर्ष भर ना निकालें। धनतेरस से पहले अपने घर की तिजोरियां, अलमारियां सब साफ कर लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, सारा सामान निकाल लीजिए। कौड़ियाँ भी हो सकती हैं, चावल भी हो सकता है, पुरानी कोई आपने पूजा खील पताशे रखे हो तो वो भी हो सकता है, वो सब निकाल लीजिए, थैली में भर लीजिए। यमुना या गंगा कोई भी नदी पवित्र है तो उसे गंदा मत करिए। इन सब चीजों को पीपल के पेड़ के बाहर रखेंगे, पीपल के पेड़ के पास जाके रखेंगे, अभी नहीं दिवाली के बाद। पुरानी लक्ष्मी को घर से निकालने से पहले नई लक्ष्मी जी का घर में आना बहुत जरूरी होता है। जी हाँ दोस्तों, जल्दी तो बिल्कुल भी ना करें। जी हाँ दोस्तों, राहु काल में शॉपिंग ना करें। भोलेनाथ का दिन है, शंकर भगवान पर दूध अर्पण या पंचामृत आप चढ़ा दें, लक्ष्मी जी हमारे घर में आती हैं। दो गन्ने भी जरूर लेकर आएं। जी हाँ, धनतेरस वाले दिन आप लाखों यूट्यूब चैनल्स देखते हैं। मैं तो कहूँगी हीरा खरीदिए, मोती खरीदिए, तांबा खरीदिए, सोना खरीदिए, डायमंड खरीदिए। मेरे सब दर्शकों के पास ऐसे धन वर्षा होगी, आप सब कुछ खरीद सकेंगे। कुछ ना भी खरीद सकें तो मुस्कुराते हुए घर में जाएं, खीर बनाएं, अच्छा सा घर का माहौल रखें, भगवान के भजन चल रहे हों, एक शंख खरीद लीजिए, श्री यंत्र खरीद लीजिए। ये तमाम तरह की चीजें आप आज खरीद सकते हैं। हर इंसान धन दौलत से भरपूर होता है ये जरूरी नहीं है, लेकिन लक्ष्मी माँ से ये कहिए कि आप बस धन बरसाइए। कोई भी कोना धनतेरस वाले दिन गंदा ना रहे और अंधेरा भी नहीं होना चाहिए। कम से कम दो तीन घंटे के लिए घर की सारी लाइटें जलाएं। घर के मुख्य दरवाजे पर गाय के घी के दो दिए जरूर जलाएं। जी हाँ दोस्तों, ये धनतेरस आपके लिए खुशहाली लेकर आए, धन बरसाए, मैं आपकी दिल से कामना करती हूँ। लेकिन धनतेरस पर अपने घर की महिलाओं को पैसे दें, माता पिता की सेवा करें, गाय की सेवा करें। गौ दान अगर आप धनतेरस वाले दिन करते हैं तो इससे ज्यादा शुभ और कोई भी चीज नहीं है। मस्त रहें, बिंदास रहें और अपनी वाणी में मधुरता लाएं। कट्टर बोलने वाला जो होता है, जरा जरा सी बातों पे जिनको गुस्सा आ जाता है, वो इंसान जिंदगी में कभी लक्ष्मी जी को प्राप्त नहीं कर पाता है। जी हाँ दोस्तों, धनतेरस की वीडियोस बहुत इंपॉर्टेंट है। आज की वीडियो में बस इतना ही, लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ। जी हाँ दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर एक वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके।